हमारे देश में इन दीनों home gardening लोगों का खासोक बना हुआ है और वो अपने इस खासोक को पूरा करने के लिए अपने घर में तरह तरह के फूलों वाले इसब्जियों वाले या फूरूट वाले पोधे लगाते रहते हैं ज्यादा तर home gardening करने वाले लोग अपने घर में फूलों वाले पोधों को बड़े पैमाने पर लगाते हैं क्योंकि फूलों की देखभाल आसाने से की जा सकती है यदि आप भी अपने घर में फूलों वाले पोधे लगाना चाहते हैं यः गार्डनिंग की शुरुआत करना चाहते हैं, तो ये सुन्दर सा दिखने वाला सदाबाहर का पोधा अपने गार्डन में जरूर लगाएं सदा बाहर का पूधा लगाने के लिए आप इस तरह से एक मीडियम साइज की गमले का यूज़ कर सकते हैं इसको जादा मिट्टी की जरूरत नहीं होती है यह चोटे से गमले में भी अच्छे से सर्वाइव कर जाता है सदा बाहर के पूधे को लगाने के लिए आप गमले में मिट्टी, रेद और खोड़ी सी वर्मी कमपोस्ट इन तीनों को मिक्चर बराबर-बराबर मात्रा में लेकर उस गमले में भर सकते हैं यह सब चीजें आप गमले में भरने के बाद अपने पडूसी से या अपनरसरी से लाकर सदा बाहर की कोई टहनी गमले में लगा सकते हैं इसकी cutting भी आसानी से चल जाती है और यदि आप बारिश के सीजन में लगाएंगे तो आसानी से grow हो जाती है उसके मरने के chances बिल्कुल भी ना के बराबर होते हैं सदा बाहर का एक पुधा लगाने के बाद आप उससे धेर सारे पुधे बना सकते हैं यह देखिए यहाँ पर मैंने एक ही पुधा लगाया था और अब उससे कितने सारे नए नए पुधे अपने आप उसके आसपास उग जाते हैं यह देखिए यहाँ पर यह अलग से अपने पूरा साल आपको गार्डन में खूते हुए नजराएंगे इसलिए इसको सदा बाहर का पूधा कहा जाता है सदा बाहर का पूधा गमले में लगाने के बाद आप गमले को ऐसी जगाया पर रखें जहां पर 6-8 घंटे की धूप जरूर आती हो यह जादा धूप पसंद करने वाला पूधा होता है यदि आप इसको छाया वाली जगाया पर रखेंगे तो यह अच्छे से सर्वाइव नह कर पाएगा और नहीं इसमें कितने सुंदर सुंदर पूल आपको देखने को मिलेंगे आपको इसकी मिट्टी में ज्यादा पानी नहीं डालना है बस हलकी सी नमी बनाए रखनी है और 30-35 दिनों के बाद आप इसमें कोई भी और गैनिक खाद डालते रहें आप देखेंगे कि 3-4 महिने में ही आपका पोधा कितने अच्छे से सरवाईव कर गया है और उस पर बहुती सुंदर फूल खिलने लगे हैं तो ये थी हमारी सदा बाहर के बारे में एक छोटी सी वीडियो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें श पैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें इसी के साथ मिलते हैं नई वीडियो में